नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं पोस्ट ऑफिस के नवंबर दिसंबर महीने के एफडी Interest Rate के बारे में। साथ में दोस्तों हम यह भी जानेंगे कि अगर हम एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो उसमें आपको कितना ब्याज मिलेगा अलग अलग एफडी में। इस वीडियो में हम दोस्तों एक साल का टीडी, दो साल का टीडी, तीन साल का टीडी, पाँच साल का टीडी का ब्याज जानेंगे और इसका Maturity Value जानेंगे। उसके बाद हम monthly income scheme का ब्याज दर जानेंगे। उसके बाद दोस्तों senior citizen saving scheme, national saving certificate, फिर kisan vikas patra, रिकरिंग डिपॉजिट यानी कि post office RD, फिर पीपीएफ यानी कि पब्लिक प्रोविडेंट फंड का ब्याज दर जानेंगे और साथ में यह भी जानेंगे कि इसमें एक Lakh रुपया अगर इन्वेस्ट करते हैं तो कितना ब्याज मिलेगा। उसके बाद दोस्तों हम जानेंगे कि अलग अलग एफडी में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो इसके ब्याज पे कितना टीडीएस कटता है और कौन कौन ऐसा एफडी है जिसमें कोई भी टीडीएस नहीं कटता है। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं टाइम डिपॉजिट की। तो एक साल टाइम डिपॉजिट का ब्याज दर है दोस्तों छः दशमलव नौ प्रतिशत और इसमें अगर आप, आप एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कुल सात हज़ार इक्यासी रुपया ब्याज मिलता है। उसी तरह से दोस्तों दो साल के एफडी का जो वर्तमान में ब्याज दर है वो सात प्रतिशत है और इसमें अगर आप एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो दो साल में आपको कुल चौदह हज़ार तीन सौ बहत्तर रुपया ब्याज मिलता है। फिर तीन साल के एफडी की बात करें दोस्तों तो तीन साल का एफडी का ब्याज दर सात प्रतिशत और इसमें एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करने पे कुल इक्कीस हज़ार पाँच सौ अंठावन रुपया ब्याज मिलेगा। उसी तरह से दोस्तों पाँच साल का जो एफडी है उसका वर्तमान में ब्याज दर है सात दशमलव पाँच प्रतिशत और पाँच साल के एफडी में अगर आप एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो आपको कुल अड़तीस हज़ार पाँच सौ सत्तर रुपया ब्याज मिलता है पाँच सालों में। फिर दोस्तों बात कर लेते हैं monthly income scheme की। तो एम आई एस का जो वर्तमान में ब्याज दर है वो है सात दशमलव चार प्रतिशत। एम आई एस दोस्तों पाँच सालों के लिए होता है। तो इसमें जो मंथली आपको एक Lakh रुपये इन्वेस्ट करने पे ब्याज मिलता है वो है छः सौ सत्रह रुपये प्रत्येक महीने आपको ब्याज मिलेगा, यानी कि पाँच सालों में आपको कुल सैंतीस हज़ार बीस रुपया ब्याज मिलता है। उसी तरह से दोस्तों सीनियर सिटीजन की बात करें तो सीनियर सिटीजन का वर्तमान में ब्याज दर है वो आठ दशमलव दो प्रतिशत है, यानी कि दिसंबर में भी आठ दशमलव दो प्रतिशत ब्याज दर रहने वाला है और सीनियर सिटीजन दोस्तों पाँच सालों के लिए होता है। चूँकि सीनियर सिटीजन में दोस्तों क्वार्टरली इंटरेस्ट मिलता है, इसलिए एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करने पर आपको दो हज़ार पचास रुपया प्रत्येक तीन महीने पे ब्याज मिलता है। और इस तरह से दोस्तों पाँच सालों में आपको सीनियर सिटीजन में कुल इकतालीस हज़ार रुपया ब्याज मिलता है। उसी तरह से दोस्तों अगर एनएससी की बात करें तो एनएससी का जो ब्याज दर है वो सात दशमलव सात प्रतिशत है, जो कि एनुअली कंपाउंडेड होता है। लेकिन आपका इसका सारा जो ब्याज है दोस्तों वो मैच्योरिटी के बाद मिलता है, मैच्योरिटी के समय मतलब मिलता है। तो इसका क्यूमुलेटेड इंटरेस्ट देखें दोस्तों तो ये होता है आठ दशमलव नौ आठ प्रतिशत। एन एस सी का भी पीरियड दोस्तों पाँच सालों का है और एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करने पर आपको पाँच सालों में कुल चौवालीस हज़ार नौ सौ तीन रुपया ब्याज मिलता है।
उसी तरह दोस्तों अगर kisan vikas patra की बात करें तो kisan vikas patra का जो वर्तमान में ब्याज दर है वो सात दशमलव पाँच प्रतिशत है, यानी कि दिसंबर महीने में इसका सात दशमलव पाँच प्रतिशत ब्याज रहने वाला है। और इसका भी दोस्तों इंटरेस्ट एनुअली में कंपाउंडेड होता है, बट का भी ब्याज मैच्योरिटी के टाइम मिलता है। तो केवीपी का जो दोस्तों एक्यूमुलेटेड इंटरेस्ट रेट की बात करें तो इसका एक्यूमुलेटेड इंटरेस्ट होता है दस दशमलव चार तीन प्रतिशत। केवीपी में क्या होता है दोस्तों कि इसमें आप जितना भी अमाउंट इन्वेस्ट करते हैं वो डबल हो जाता है। जो डबल होने का जो अभी वर्तमान में पीरियड चल रहा है दिसंबर महीने तक, वो नौ साल सात महीने में। अगर आप एक Lakh रुपया इन्वेस्ट करते हैं तो नौ साल सात महीने में आपका पैसा दो Lakh रुपया हो जाएगा। फिर आरडी की बात कर लें दोस्तों तो आरडी होता है यानी रिकरिंग डिपॉजिट, यानी कि प्रत्येक महीने आपको इसमें कुछ एक निश्चित अमाउंट जमा करना होता है। आरडी का वर्तमान ब्याज दर है दोस्तों छः दशमलव सात प्रतिशत। पोस्ट ऑफिस में आरडी सिर्फ पाँच सालों के लिए होता है दोस्तों। तो अगर आप एक हज़ार रुपया प्रत्येक महीना आरडी में इन्वेस्ट करते हैं तो पाँच सालों में आपको कुल सत्तर हज़ार चार सौ तैंतीस रुपया मिलता है, यानी कि इसका कुल इंटरेस्ट होता है दस हज़ार चार सौ तैंतीस रुपया, ये आपको पाँच सालों में मिलेगा। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों पीपीएफ की, यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड की। तो पीपीएफ का जो वर्तमान ब्याज दर है वो सात दशमलव एक प्रतिशत है। इसका ब्याज दर हमेशा चेंज होते रहता है। पीपीएफ दोस्तों पंद्रह सालों के लिए होता है। तो अगर आप एक हज़ार रुपया प्रत्येक महीना पीपीएफ में इन्वेस्ट करते हैं तो पंद्रह सालों के बाद वर्तमान ब्याज दर से आपको तीन Lakh पंद्रह हज़ार पाँच सौ बहत्तर रुपया मिलेगा। इसमें जो आपको कुल इंटरेस्ट मिलेगा वो एक Lakh पैंतीस हज़ार पाँच सौ बहत्तर रुपया पंद्रह सालों में। तो इस तरह से दोस्तों हमने सभी एफडी का जो है ब्याज दर जान लिया और उसमें कितना आपको ब्याज मिलेगा ये भी जान लिया। आइए अब बात करते हैं दोस्तों टीडीएस की और टैक्स सेविंग की, कि कितना टीडीएस ब्याज पे कटता है और टैक्स सेविंग हम कैसे कर सकते हैं। जितना भी एफडी है दोस्तों उसमें सभी एफडी में नॉर्मल टीडीएस रेट अप्लीकेबल होता है। सभी एफडी के ब्याज दर, सभी एफडी के ब्याज पर आपको टैक्स देना पड़ता है। फाइव ईयर टीडी, एनएससी और पीपीएफ ये तीन ऐसा इन्वेस्टमेंट स्कीम है दोस्तों जिसमें आप इन्वेस्ट करके आईटी सेक्शन एटी सी के तहत डेढ़ Lakh रुपए तक की छूट प्राप्त कर सकते हैं। और दोस्तों पोस्ट ऑफिस में पीपीएफ एक ऐसा स्कीम है जिसके ब्याज पर आपको मैच्योरिटी के समय कोई भी टैक्स देना नहीं पड़ता है। आपको कितना भी ब्याज मिले मैच्योरिटी के टाइम उस पर आपको एक भी रुपया टैक्स नहीं देना पड़ेगा। बाकी तमाम जो एफडी है उस पर नॉर्मल टीडीएस रेट अप्लीकेबल होता है, उसके ब्याज दर पे आपको टैक्स देना पड़ता है, वो आपकी आय में जुड़ जाता है। अगर आप, अगर आपकी इनकम टैक्सेबल है तो उस पर टैक्स देना पड़ेगा। तो इस तरह से दोस्तों हमने पोस्ट ऑफिस के जो है वर्तमान में ब्याज दर और दिसंबर महीने में जो भी ब्याज दर रहने वाले हैं उसको कवर कर लिया है। इस चैनल पे आगे भी दोस्तों और भी फाइनेंशियल टिप्स आपको मिलते रहेंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए दोस्तों। आपने इतना कीमती समय दिया है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।